क्वांट mutual funds ले को लेकर लोग ऐसे ही परेशान थे कि वो अच्छा रिटर्न्स नहीं दे पा रही ले, लग, पिछले छः महीने से। एक्चुअली में पिछले तीन महीने से ही वो डिस्टर्ब है, लेकिन क्योंकि रिटर्न्स खराब हो गए हैं इसलिए एवरेज रिटर्न छः छः महीने का भी खराब ही दिख रहा है। और ऐसे में लोग परेशान थे ही और उस आग में घी डालने का काम इकोनॉमिक टाइम्स के एक आर्टिकल ने कर दिया, जहां पे आर्टिकल छपा है कि पिछले एक महीने में क्वांट के जो funds हैं वो सबसे ज्यादा खराब रिटर्न्स देने वाले funds हो गए हैं अपनी कैटेगरी में, जिसमें से आठ क्वांट के mutual fund है अपनी कैटेगरी के। ओवरऑल mutual fund में ही इन आठ क्वांट के mutual funds ने लगभग खराब परफॉर्मेंस दिखाई है। ये पिछले एक महीने का डेटा है। देखो, मैं पर्सनली भी क्वांट के फंड के अंदर इन्वेस्टेड हूं और मैं बिल्कुल भी पैनिक मोड में नहीं हूं इस न्यूज के कारण या फिर क्वांट के बैड परफॉर्मेंस के कारण, क्योंकि मुझे पता है कि क्वांट की जिस तरीके की स्ट्रेटजी है, एक दो बेट भी खराब जाते हैं तो रिटर्न्स थोड़े से खराब हो जाएंगे, लेकिन एक दो बेट वापस से जैसे नॉर्मल आने लगते हैं वैसे ही जल्दी से वो रिकवर भी कर जाएंगे। तो एक महीने, दो महीने या तीन महीने की परफॉर्मेंस के अंदर अगर ड्रैग डाउन आ रहा है तो उसको लेकर मैं यहाँ पे परेशान नहीं होने वाला हूँ। आप लोगों को भी मैं यही कहूंगा कि इतने समय से वो अच्छा परफॉर्म कर रहा था तो बहुत बढ़िया है, एक दो महीने की परफॉर्मेंस गड़बड़ हुई तो बहुत बुरा हाल हो गया। सेम अभी जो कमेंट्स मुझे आ रहे हैं वो कमेंट्स वही फील हो रहा है जैसे कमेंट्स जनवरी 2023 में आ रहे थे, जब हिंडनबर्ग का पहला रिपोर्ट आया था अडानी ग्रुप के ऊपर। और क्योंकि अडानी के अंदर एक्सपोजर बहुत ज्यादा नहीं था, लेकिन कुछ अदानी के स्टॉक्स में कुछ क्वांट के mutual funds का एक्सपोजर ज्यादा था, खासकर मल्टी कैप फंड का, फ्लेक्सी कैप फंड का। इस कारण से वो funds काफी गिरे थे क्वांट के और रिटर्न काफी खराब हो गई थी एक ही महीने के टाइम पीरियड में। तो वहां पे बहुत ज्यादा क्वांट के funds को क्रिटिसाइज करने, मतलब बहुत टाइम तक क्रिटिसाइज किया गया था। ऐसा ही इससे पहले 2022 के टाइम में भी क्वांट के फंड के ऊपर यही सब बातें होती थी। तो ये चीजें जो क्या है, साल में एक ना दो बार ये चीजें हो जाती हैं, परफॉर्मेंस थोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है, लेकिन फिर जब रैली आ जाती है तो इन चीजों को आप लोग भूल जाते हो। तो परफॉर्मेंस तीन महीने से खराब हो रही हो या एक महीने से खराब हो रही हो, लॉन्ग टर्म परफॉर्मेंस फंड की अभी देखो, लॉन्ग टर्म परफॉर्मेंस में कोई भी परेशानी नहीं है, फंड की परेशानी है तीन महीने एक महीने ये परफॉर्मेंस में। और mutual fund के अंदर कोई भी मेजर चेंज किसी भी तरीके के मैनेजमेंट पोस्ट में या बड़ा किसी भी पोस्ट में किसी भी तरीके का बड़ा कुछ चेंज नहीं हुआ है, कोई भी इन आउट नहीं हुआ है जो कि एक बिग नेम हो फंड के अंदर में। तो ऐसे में जो स्ट्रेटजी है उसी के अंदर जो पिकिंग है वो थोड़ी हो सकता है इधर उधर हो गई है, इस कारण से रिटर्न्स अच्छे नहीं बन रहे हो। मुझे नहीं लगता कि जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है उनको किसी भी तरीके की पैनिक करने की या परेशान होने की जरूरत है। हाँ, जिसने पास्ट परफॉर्मेंस को देखकर सिर्फ तीन महीने, छह महीने या एक साल के लिए इन्वेस्ट किया होगा वो तो परेशान होगा कि भाई मैंने छह महीने पहले इन्वेस्ट किया था और मुझे एक साल के लिए इन्वेस्ट नहीं करना था और छह महीने में तो अच्छे रिटर्न्स इसके बने नहीं, अगले छह महीने में पता नहीं क्या होगा, तो वैसे लोग परेशान होंगे। लेकिन जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है जिनको कम से कम अभी पाँच साल, आठ साल, दस साल इन्वेस्टेड रहना है या तीन साल भी इन्वेस्टेड रहना है, वो तो समझ रहे हैं कि हाँ थोड़े टाइम का ये ड्रॉबैक है। हर mutual fund कंपनी में, हर mutual fund स्कीम में कभी ना कभी ये टाइम पीरियड आता है। ऐसा नहीं है कि अब लगातार ये खराब ही करता रह जाएगा तो हम बने ही रहेंगे। अगर तीन महीने, छह महीने, एक साल में मैक्स टू मैक्स वापस रिकवरी हो जाएगी, आराम से हम बैठे रहेंगे फंड के अंदर। लेकिन अगर एक साल बीतने के बाद भी फंड की परफॉर्मेंस नहीं सुधरती है और अपने बेंचमार्क इंडेक्स को छोड़ो, जो एक नॉर्मल एक्सपेक्टेशन होता है रिटर्न का किसी भी कैटेगरी को लेकर, फ्लेक्सी कैप या मल्टी कैप या स्मॉल कैप या मिड कैप या लार्ज कैप, उस एक्सपेक्टेशन को अगर ये स्कीम बीट नहीं कर पाएगी तो नॉर्मल सी बात है, कोई भी स्कीम हो, एक्सपेक्टेड रिटर्न अगर दे रही है तो हम बने रहते हैं, नहीं दे पाएगी तो हम निकल जाएंगे। तो सेम इसके लिए भी लॉजिक यही लगता है। बाकी एक महीने, तीन महीने, दो महीने, छह महीने के आर्टिकल पे कोई डेटा निकल के आता है तो उसको, उस डेटा को देख के आपको पैनिक मोड में नहीं जाना है, आराम से पकड़ के बैठना है अपने investment को, नॉइज से बच के रहना है, होल्ड करके रहना है।